गवर्नमेंट चाहती है कि सारी कार्स बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी रहे उनकी।
किसी किसी स्टेट में तो बिल्कुल सन फिल्म पे बिल्कुल बैन है,
अब अगर अपन हल्का सा भी टेंट करते हैं तो अगर पकड़ना होगा तो वो हल्के से टेंट में भी पकड़ेगी और पूरे ब्लैक करेंगे तब भी पकड़ेगी। अधिकतर जो हीट है वो फ्रंट से ही आती है।
वो सामने से ही आती है। तो जहाँ पर डिफॉगर रहते हैं रेयर ग्लास में, तो वहाँ पर फिल्म्स वगैरह लगाना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा?
जी। तो डिफॉगर इसको लगाने का तरीका जो रहता है वो स्कूजी और इसके स्पेशल टूल्स आते हैं उससे होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा शार्प ऑब्जेक्ट्स होते हैं।
Hello viewers, welcome to another new video of technical Bhopal YouTube channel. जैसा कि आप सब जानते हैं, गर्मी का मौसम आ चुका है एंड गर्मी में जब आप गाड़ी के अंदर बैठते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्मी इंटर होती है शीशों से और आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। तो आज हम देखने वाले हैं सन फिल्म। अर्पण भैया हमारे साथ में स्टार कार डेकोर से। अर्पण भैया कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया हूँ।
आज आप व्यूअर्स को फिल्म कौन सी कंपनी की बताने वाले हैं, थोड़ा सा व्यूअर्स के साथ में शेयर करिए।
आज अपन जो फिल्म बताएंगे वो गरवारे की बताएंगे पूरी, जिसमें जो गरवारे की पूरी रेंज आती है एक बेसिक फिल्म से लेके एक उनकी जो टॉप रेंज तक की फिल्म है उसके बारे में आज पूरा कस्टमर को समझाएंगे कि किस तरीके से होता है और किस तरीके से वर्क करती है, किस तरीके से कूलिंग गाड़ी की बढ़ाती है या अपन बोल सकते हैं हीट रिजेक्ट करती है, दोनों को अपन वाइस वर्सा बोल सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो उन सब चीज़ों के बारे में आज बताते हैं।
तो गरवारे ही स्पेसिफिक आता है क्या फिल्म में, जब हम फिल्म की बात करते हैं गाड़ियों की, या फिर और ब्रांड्स भी आते हैं?
हाँ, एक्चुअली ये गरवारे मैंने देखा है, जो ये गरवारे और कुछ तो नहीं बनाता, ये फिल्म बनाता है कार स्पेसिफिक, मतलब हर गाड़ी में अपन लगा सकते हैं ये फिल्म्स, और ये सिर्फ कार्स के लिए ही फिल्म बनाता है।
ठीक है,
तो ये एक प्रोफेशनल ब्रांड है जो कि सिर्फ हाँ गाड़ी के लिए ही फिल्म बना के देता है।
तो प्रोफेशनल ब्रांड में ही करना अच्छा रहेगा। चलिए तो आपको दिखाते हैं, भैया हमको अच्छे से दिखाएंगे। तो भैया किससे स्टार्ट करने वाले हैं अपन?
सबसे बेसिक रेंज से शुरू करते हैं, जो इनका ये हल्का सा अपन देख सकते हैं क्रीमिश टाइप का इनका बॉक्स रहता है ये। और ये जो फिल्म रहती है ये पूरी एक गाड़ी में आप आराम से लगा सकते हैं इस फिल्म को। अब इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है हीट रिजेक्शन 25% है, यूवी रेज को जो रिजेक्ट करता है वो 99% करता है।
ये आप देखिए,
और यहाँ पे इसकी विजिबिलिटी लिखी रहती है वीएलटी नाम से 70%। और यहाँ पे इसकी लेंथ लिखी रहती है कि इसमें कितना मटेरियल निकलेगा।
ओके। तो अच्छा, विजिबिलिटी से जैसे सेवेंटी परसेंट लिखा है, तो हम सब जानते हैं कि मार्केट में जब हम गाड़ी को अपनी लेकर निकलते हैं और जहाँ पर पुलिस वगैरह रहती है तो वहाँ पर वो चालान भी करते हैं कभी कभार।
हाँ जी बिल्कुल।
तो ऐसा क्या चीज़ है कि अगर हम सेवेंटी परसेंट लगाएं, या फिर ऐसा कौन सा स्लैब है जो परसेंट हम अपनी गाड़ी के अंदर यूज़ कर सकते हैं?
एक्चुअली गवर्नमेंट चाहती है कि सारी कार्स बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी रहे उनकी गाड़ी में, ताकि पारदर्शिता रहेगी तो पुलिस या फिर कोई भी अंदर देख पाएगा कि अंदर क्या चल रहा है गाड़ी के।
ओके, क्या चल रहा है?
तो वो सिर्फ इतना चाहती है कि आपको ट्रांसपेरेंसी रखनी है गाड़ी के अंदर।
अब अगर अपन हल्का सा भी टेंट करते हैं तो अगर पकड़ना होगा तो वो हल्के से टेंट में भी पकड़ेगी और पूरे ब्लैक करेंगे तब भी पकड़ेगी।
अच्छा मतलब ये है कि अगर आपने ये टिंटेड फिल्म्स लगाई हैं तो वो चालान कर सकते हैं।
चालान कर सकते हैं, उनको तो पूरा हक है, अगर आपने टेंट किया तो आपको चालान।
ठीक है।
लेकिन आजकल आप देखेंगे ना, जैसे बलेनो जो ओल्ड वाली आती थी उसमें पहले से ही यूवी कट ग्लासेस लगे थे जो पहले से ही टेंटेड थे।
हम्म।
अब उसमें क्या करेगी, अब वो तो पहले से ही ग्रीनिश ग्लास दे रही है कंपनी, और बहुत सारी बड़ी बड़ी कार्स जो हैं वो पहले से ही यूवी रेस को टेंट करके पहले से ही देती हैं,
हम्म। उनमें भी आते हैं। जो ग्लास आता है वो टिंटेड रहता है ब्लू, उसमें यूवी रेज ना नहीं आती है गाड़ी के अंदर, तो वो वाले आते हैं ब्लूइश टाइप के। जितने भी टॉप क्लास गाड़ियाँ आती हैं उनके अंदर ये आपको मिलते हैं।
उनमें पहले से ही रहता है। तो आप मान के चलिए सेवेंटी परसेंट क्लियरेंस तो कंपनी ही खुद ही दे रही है, हंड्रेड परसेंट तो वही नहीं दे रही है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
तो अपन सेवेंटी परसेंट तक तो हम तो जो अपने मध्य प्रदेश है इस वाले एरिया में सेवेंटी परसेंट मेरी खुद की गाड़ी में भी लगी हुई है, आज तक तो किसी ने रोका नहीं इस सब चीज़ों के लिए।
तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। ठीक है। सेवेंटी परसेंट ऐसा होता है, सेवेंटी परसेंट लिखा हुआ है तो मतलब सत्तर प्रतिशत विजिबिलिटी रहेगी, अंदर आपको दिखेगा।
परसेंट क्लियरेंस है जी,
ठीक है। और जो थर्टी परसेंट है आई थिंक सो वो रिजेक्ट करेगी, ब्लॉकेज करेगी, तो वही चीज़ है।
वो ब्लॉकेज, हाँ थर्टी परसेंट। अब वही थर्टी परसेंट के अंदर पूरा जो है वो जो उसको है वो काम करना है, हीट रिजेक्शन का भी काम होता है, यूवी रेस को रिजेक्शन काम करना है, तो वो करता है वो।
यूवी रेस को भी रिजेक्ट करना है। ठीक है। तो ये अपनी बेसिक रेंज हो गई है जो हमने यहाँ पर बात करी है।
ये बिल्कुल बेसिक रेंज हो गई।
इसके बाद में कौन सी रेंज है?
इसके बाद में आती है ये हीट रिजेक्शन, ये करती है थर्टी परसेंट यूवी रेस को वापस से आप देख सकते हैं नाइन्टी नाइन परसेंट कर ही रही है, और इसकी विजिबिलिटी जो है फिफ्टी परसेंट हो जाती है जी, इसकी विजिबिलिटी फिफ्टी परसेंट हो जाती है।
फिफ्टी परसेंट है। तो ये साइड ग्लासेस के लिए है।
हाँ, ये साइड ग्लासेस ये और डार्कर है, अब ये उससे डार्क है तो ये ऑब्वियस सी बात है थोड़ा हीट और रिजेक्ट करेगा।
और अच्छे से आपकी गाड़ी कूल रहेगी अगर आपने एसी वगैरह चलाया और नॉर्मल खड़ी भी रहेगी तो अंदर हीट कम आएगी, क्योंकि मेन ग्लासेस से सबसे ज़्यादा हीट आती है, आप सभी को मालूम है ग्लासेस से सबसे ज़्यादा हीट इंटर होती है गाड़ी के अंदर, तो वो यहाँ पर एक बेनिफिट हो जाता है।
हाँ जी बिल्कुल जी। हम्म।
बट फिफ्टी परसेंट विजिबिलिटी है तो वो आप अपने स्टेट में देख लीजिए, किसी किसी स्टेट में तो बिल्कुल सन फिल्म पे बिल्कुल बैन है, तो वो आप अपने स्टेट में देख लीजिएगा कि क्या आपके स्टेट के रूल्स हैं। और इसी के साथ में दूसरी भैया ये हम देख सकते हैं।
हम्म। अब ये आई है इनकी आर्कटिक कूल।
ओके।
अब इसके अंदर जो है इंफ्रारेड रिजेक्शन 96 परसेंट, I R जो रेज होती है ना वो 96 परसेंट रिजेक्ट करता है।
हम्म।
इसी के साथ ही इसके अब अपन देखिए यूवी रेज ने 99 है, इसकी विजिबिलिटी जो है वो 50 परसेंट आपको दिख रही होगी यहाँ पे, और जो इसकी हीट रिजेक्शन कैपेसिटी है वो 57 परसेंट है।
ओके।
मतलब सबसे ज़्यादा कह सकते हैं इस फिल्म में हीट रिजेक्शन जो करके देता है वो सबसे ज़्यादा करके देता है।
तो ये सबसे बेस्ट है,
ये सबसे प्रीमियम क्वालिटी की फिल्म्स होती हैं जो अभी अपने पास रखी हुई हैं।
ये आप देख सकते हैं आर्कटिक कूल करके है। और भैया इसमें ये रहता है साइड ग्लासेस में तो जैसे ये नॉर्मल लग गई, लेकिन किसी को फ्रंट और रियर ग्लास में भी करवाना होता है तो उसके लिए क्या चीज़ रहती है?
हाँ, फ्रंट की भी ये आती है, गरवारे की ही आती है। इसी में इनके अभी तो अपने पास यहाँ पे मैं आपको बेसिक दिखा देता हूँ, इसी में और भी इनकी आई स्कूल आती है, जैसे आर्कटिक कूल और रेंजेस आती हैं इसमें।
और रेंजेस आती हैं इनकी, तो वो अपने पास मिल जाएंगी ना, वो सब मिल जाएंगी।
हाँ, वो सब मिल जाएंगी जी।
तो अभी आप ये देख सकते हैं फ्रंट ही करके आती है जो फ्रंट के लिए रहती है।
इसकी विजिबिलिटी जो है सेवेंटी परसेंट ही रहती है, और इसमें हीट रिजेक्शन यहाँ पे लिखा ही हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट है,
ये आप चेक कर सकते हैं।
Visible light 70 percent UV rays rejection 99 percent. तो ये पूरा आपका फ्रंट का भी, क्योंकि फ्रंट का जो फ्रंट मिरर होता है, फ्रंट अपना जो कांच होता है, मिरर तो नहीं बोले, ग्लास होता है, उसको आप सबसे ज़्यादा करने की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि बहुत बड़ा ग्लास होता है और अधिकतर जो हीट है वो फ्रंट से ही आती है।
हाँ। हाँ। वो सामने से ही आती है।
तो यहाँ पे हम आपको एक और चीज़ बताने वाले हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, sun control Garware makes the glass shatter resistance. Shatter resistance क्या होता है? जब कभी ग्लास ब्रेक होगा, जब कोई इम्पैक्ट पड़ता है हैवी और हाँ एक्सीडेंट वगैरह, तो ग्लास पे जब इम्पैक्ट पड़ता है तो ग्लास टूटता है और बिल्कुल चकनाचूर होते हैं, बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं।
एक्सीडेंट वगैरह के टाइम पे माइन्यूट पार्टिकल्स में गिर जाता है।
लेकिन अगर ये फिल्म लगी रहेगी तो वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स नहीं होंगे, सिंगल पीस में आपका ग्लास जो है पूरा बाहर आ जाएगा।
अच्छा, ब्रेक हो जाएगा और उसी में ही रहेगा वो, बारीक बारीक पीसेस में नहीं गिरेगा।
हाँ, तो वो छोटे-छोटे से जो पीसेस है ना वो नहीं होंगे। उससे क्या होगा, आपको जो डैमेजेस होते हैं गाड़ी के अंदर, अधिकतर कांच शटर जब होता है तो अगर आप अंदर बैठे हैं और कांच वगैरह अपन को ना लगे तो वो भी करता है।
हाँ, तो बॉडी वगैरह पे लग जाता है वो तो।
और एक और फीचर होता है इसका, जो फ्रंटी अपन लगाते हैं ना, ये एंटी ग्लेयर शीट्स होती हैं।
हाँ।
एंटी ग्लेयर शीट्स क्या कहलाती हैं, जब कभी आप नाइट में ड्राइविंग कर रहे हो तो सामने से जो लाइट आ रही है ना वो आपको कम आएगी लाइट अंदर।
हाँ, आपको तो मालूम है इंडिया के अंदर सब हाई बीम में चलाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा आती है, तो इससे ना थोड़ा सा कम हो जाएगा वो रिफ्लेक्शन, तो वो सबसे सही चीज़ है।
जी। जी,
एंटी ग्लेयर का ये फ़ायदा आपको मिलने वाला है।
तो ये दो चीज़ें और इसकी अच्छी फ़ायदेमंद है। हीट रिजेक्शन तो करता ही है ये।
करता ही है डेफिनेटली। अच्छा, एक और क्वेश्चन है, जैसे पीछे गाड़ियों के अंदर आजकल डिफॉगर्स आने लगे हैं, तो जहाँ पर डिफॉगर रहते हैं रेयर ग्लास में, तो वहाँ पर फिल्म्स वगैरह लगाना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा?
हम्म, जी,
आप थोड़ा सा अपना ओपिनियन दें।
मेरे हिसाब से हम लोग तो नहीं लगाते हैं, क्योंकि पीछे वाले अगर आप डिफॉगर में लगा देते हैं तो डिफॉगर इसको लगाने का तरीका जो रहता है वो स्कूजी और इसके स्पेशल टूल्स आते हैं उससे होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा शार्प ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिससे अपन इसको लगाते हैं।
अच्छा। हम्म।
और लगाने के पहले पूरा कांच को साफ़ करना पड़ता है, और कांच को साफ़ करने के लिए हमको हाथ से नहीं ब्लेड से साफ़ करते हैं, ताकि छोटे मोटे जो भी डर्ट पीसेज हैं वो निकल जाएँ। और पीछे एक्चुअली रखा रहता है डिफॉगर, तो अपन उसको साफ़ करेंगे तो डिफॉगर ख़राब होगा।
निकल जाए। हम्म, डिफॉगर की तार रहती है,
फिर इसको पेस्टिंग प्रोसेस अगर अपन ने साफ़ अच्छे से कर लिया तो पेस्टिंग प्रोसेस अपन को स्कूजी वगैरह जो चलानी पड़ती है उसमें भी उसमें ख़राब होने के चांसेस हैं। फिर इन फ्यूचर मान के चलिए आपको फिल्म जैसे किसी ने हटाने का बोल रहा है, कोई हटाने का सोच रहा है, तो उसको अपन ने हटाया ना, तो अगर फिल्म ने गम छोड़ दिया तो वो साफ़ करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, और अगर आपने ब्लेड से साफ़ नहीं किया तो वो फिर ख़राब हो जाएगा।
वो क्लीन नहीं हो पाएगी फिर।
तो उस पोजीशन पे हम लगाते ही नहीं है जहाँ पे इन फ्यूचर गाड़ी में कोई प्रॉब्लम हो।
हम्म। हम्म, क्योंकि क्या होता है ना, डिफॉगर रहता है, डिफॉगर जब आप डिफॉगर स्टार्ट करेंगे ना तो वो हीट करता है पीछे वाले ग्लास को, तो फिल्म और ज़्यादा चिपकेगी, और फिर अगर आप निकालेंगे उसको तो वो ब्रेकेज होने के चांसेस होते हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
डिफॉगर की अगर एक छोटी सी वायर भी कटी ना तो पूरा सर्किट ब्रेक हो जाता है, और फिर आपको ग्लास ही चेंज करवाना पड़ेगा, और ग्लास बहुत ज़्यादा फिर कॉस्टली पड़ता है, तो फिर वो वर्थ it नहीं है।
तो पूरा पूरा ब्रेक होता है और फिर नहीं का। जी।
तो ये थी आज की वीडियो। इसी के साथ में अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड भैया से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी सन फिल्म वगैरह लगवानी है, इंस्टॉल करानी है तो कांटेक्ट करिए भैया को, भैया का नंबर से आपको मिल जाएंगे। एंड भैया आप एक बार बता भी दीजिए।
Seven double zero double zero two nine double five six.
इसी के साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हम Instagram पर फॉलो करें Technical Bhopal ऑफिशियल। भैया आपका Instagram का यूज़र नेम?
मेरा Instagram का यूज़र नेम है स्टार कार डेकोर।
इसी के साथ दोस्तों हम आपसे मिलेंगे एक और न्यू वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।